Hello everyone, welcome back to my YouTube channel mindwave classes. इस वीडियो में 22 फरवरी 2024 का शिफ्ट फर्स्ट का क्वेश्चन पेपर देखेंगे और आपको ऑल क्वेश्चन पेपर इस चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट बना हुआ है। तो देखिए पार्ट फर्स्ट में रीजनिंग के पहले 20 क्वेश्चन कवर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर संख्या समूह दी गई श्रृंखला में रिक्त स्थान पर आएगा। यहाँ पर देखिए सीरीज देखेंगे तो पहले फर्स्ट लेटर देखते हैं तो तेरह से देखिए पंद्रह हुआ, पंद्रह सत्रह हो गया, सत्रह दो उन्नीस, उन्नीस दो इक्कीस, इक्कीस दो तेईस। फर्स्ट लेटर यहाँ पर तेईस होगा अर्थात डब्लू। फिर सेकंड लेटर देखेंगे तो पाँच दो सात, सात दो नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह दो पंद्रह। सेकेंड लेटर पंद्रह अर्थात ओ आएगा यहाँ पर। फिर संख्या देखेंगे तो अठारह चार बाईस, चार प्लस किया बाईस चार छब्बीस, छब्बीस चार तीस, तीस चार चौंतीस, चौंतीस चार अड़तीस, यहाँ पर अड़तीस, तो डब्लू ओ अड़तीस इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए दो कथन दिए गए हैं, साथ में दो निष्कर्ष दिए गए हैं, तो आपको पता करना है कि कौन से निष्कर्ष कथनों का अनुसरण करते हैं। पहला कथन देखिए, सभी भूमि रिक्त हैं, तो यहाँ पर एक डायग्राम क्रिएट करते हैं, सभी भूमि रिक्त हैं, तो यहाँ पर अंदर वाले डायग्राम को भूमि से इंडिकेट करेंगे, बाहर वाले डायग्राम को रिक्त। अब इसी में आगे बनाते हैं, देखिए कोई भूमि लड़की नहीं है, तो कोई भूमि लड़की नहीं है, तो यहाँ पर लड़की को यहाँ भी बना सकते हैं, ऐसे भी कट कर सकते हैं, या कि फिर दो भी बना सकते हैं, ये ध्यान देंगे। डायग्राम को देखते हुए फिर आप निष्कर्ष देखिए, सभी रिक्त भूमि है। देखिए रिक्त बाहर है, भूमि अंदर है, तो बाहर से अंदर की ओर सभी कंडीशन फॉलो नहीं होती है, अर्थात पहला निष्कर्ष गलत है। सभी लड़कियां रिक्त हैं, तो ये देखिए यहाँ पर तो लड़कियां रिक्त में कोई कनेक्शन नहीं है, तो ये भी गलत होगा, सेकंड निष्कर्ष भी, अर्थात दोनों निष्कर्ष देखिए यहाँ पर गलत है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट है, कोई भी निष्कर्ष अनुसरण नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर समीकरण दिए गए हैं, दो समीकरण आपके सामने, और तीसरे समीकरण का मान पता करना है। तो यहाँ पर देखिए उचित चिन्हों का प्रयोग करते हुए स्टार की जगह यदि गुणा लगाएं, एट द रेट की जगह गुणा और हैज की जगह प्लस, तो देखिए ये वैल्यू तीन सौ सत्तर आ जाएगी। सात पना पैंतीस, पैंतीस दाम तीन सौ पचास और बीस जोड़ेंगे तो तीन सौ सत्तर। फिर इसी तरह यहाँ पर भी गुणा दो, दोनों जगह गुणा, यहाँ पर प्लस, तो चार तीन बारह, पच्चीस साठ, साठ तीस नब्बे। फिर इसी तरह इन दोनों की जगह गुणे का सिंबल यहाँ प्लस लगाएंगे तो दो तिहाई छः, छः को चौबीस और चौबीस और पाँच जोड़ेंगे तो उनतीस आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित प्रश्न में दी गई आकृतियों के अनुसार कागज के एक टुकड़े को मोड़कर उसके छेद किया जाता है। विकल्पों में दी गई आकृतियों में से बताइए कि खोले जाने पर यह कैसा दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए जो आकृति दी गई तो पहले आपको इस तरह मोड़ना है, फिर इसके बाद ये इस तरह मोड़ा है, फिर यहाँ पर दो छेद इस तरह किया है। जब इसको अब ओपन करेंगे तो ये फर्स्ट आकृति के जैसे दिखाई देगा। तो आपको विकल्प से ही पता करना है। बाकी विकल्प में देखिए यहाँ पर आकृति ये यहाँ पर ये सीधा बना हुआ है, जबकि इसको इसके डायरेक्शन में बना होना चाहिए, तो ये भी नहीं होगा। थर्ड में भी यहाँ पर देखिए तो ये डायरेक्शन देखिए इसमें चेंज है, यहाँ पर देखिए डायरेक्शन इनके चेंज कर दिया है, जबकि ये कोने में यहाँ पर जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कोई भी आकृति नहीं बनेगी फर्स्ट के अलावा। इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से निम्नलिखित श्रृंखला से लुप्त संख्या का चयन कीजिए। यहाँ पर देखिए एक सीरीज दी गई है, तो पचासी से चौरासी हुआ मतलब माइनस वन किया है, फिर चौरासी से बानवे हुआ तो प्लस आठ किया है, फिर बानवे से देखिए तिरासी हो गया तो यहाँ पर घटाएंगे तो आपस में तो माइनस नौ किया है, तिरासी नौ बानवे होता है। फिर तिरासी से एक सौ सैंतालीस हो गया तो प्लस चौंसठ, आप माइनस कर लेंगे, प्लस चौंसठ किया है। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर एक का स्क्वायर माइनस किया, फिर दो का क्यूब प्लस किया है, फिर तीन का स्क्वायर माइनस किया तो चार का क्यूब यहाँ प्लस किया है। आगे अब पाँच का स्क्वायर माइनस करेंगे, मतलब पाँच का स्क्वायर पच्चीस होता है तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस माइनस होगा, एक सौ सैंतालीस माइनस जब पच्चीस करेंगे तो एक सौ बाईस आएगा। ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में से दी गई श्रृंखला से लुप्त संख्या का चयन कीजिए। यहाँ पर देखेंगे फर्स्ट देखिए आठ है, आठ से सत्ताईस हुआ तो दोनों का डिफरेंस उन्नीस है, मतलब प्लस उन्नीस किया, उन्नीस आठ सत्ताईस होता है। सत्ताईस से छियालीस हो गया तो यहाँ भी प्लस उन्नीस किया है, उन्नीस सत्ताईस छियालीस, छियालीस से पैंसठ हो गया तो यहाँ भी प्लस उन्नीस किया है, तो पैंसठ में भी प्लस उन्नीस कर देंगे तो इसका आंसर आ जाएगा, क्वेश्चन मार्क की जगह चौरासी होगा, नौ पाँच चौदह छः एक सात एक आठ, चौरासी इसका आंसर आएगा। ऑप्शन सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन दो चिन्हों और दो संख्याओं न कि अंकों को आपस में बदलने से समीकरण सही होगा। यहाँ पर देखिए विकल्प में देखें तो फर्स्ट विकल्प को ही चेक करेंगे, माइनस और गुणा आपस में बदल दें और छः और नौ को आपस में बदल दें। तो देखिए माइनस की जगह यहाँ पर गुणा आएगा और गुणा की जगह माइनस, और छः नौ को भी बदलना है तो देखिए यहाँ पर नौ की जगह छः लिखेंगे और छः की जगह नौ लिखेंगे। तो ये समीकरण पुनः लिख लेते हैं। देखिए आठ इंटू चार, यहाँ पर देखिए चिन्ह बदलते हुए फिर यहाँ पर हो जाएगा माइनस नौ, सॉरी नौ नहीं होगा, यहाँ पर छः आएगा, माइनस यहाँ पर छः क्योंकि नौ को छः में बदलना है, और इसके बाद प्लस छः को नौ में बदलना है तो देखिए यहाँ पर नौ आएगा, फिर भाग में तीन है और ये बराबर उनतीस प्राप्त होना चाहिए। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए नौ में तीन से भाग करेंगे पहले तो तीन आएगा, यहाँ पर आठ चौक बत्तीस हो गया तो बत्तीस और तीन जोड़ेंगे तो पैंतीस, और पैंतीस में छः माइनस करेंगे तो उनतीस आ जाएगा, अर्थात ये समीकरण सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ई गुणे एफ का अर्थ है ई पी एफ की पत्नी है, ई प्लस एफ का अर्थ है ई एफ का भाई है, ई भागे एफ का अर्थ है ई एफ की बहन है, ई माइनस एफ का अर्थ है ई एफ का बेटा है। तो देखिए ये व्यंजक दिया हुआ है, इस व्यंजक से आपको पता करना है कि जे का एल से क्या संबंध है। तो सबसे पहले एक डायग्राम बना लेते हैं दिए गए व्यंजक के आधार पर। देखिए आई प्लस जे, तो जहाँ पर प्लस लगा है तो फर्स्ट सेकंड का भाई है, मतलब आई जे का भाई है, तो यहाँ पर लिखेंगे आई जे का भाई है, तो यहाँ पर प्लस कर लेंगे, मेल के लिए प्लस फीमेल के लिए माइनस सिंबल लेते हैं। यहाँ पर देखिएगा जे प्लस भागे के है, तो यहाँ पर देखिए के भाग लगा है तो फर्स्ट सेकंड की बहन है, अर्थात जे के की बहन है, तो जे में माइनस कर लेंगे और के को जे का तो लिखेंगे, जे का जेंडर माइनस होगा, ये फीमेल है। अब के माइनस एल है, तो जहाँ माइनस लगा होता है दो के बीच में तो फर्स्ट सेकंड का बेटा है, अर्थात के एल का बेटा है, के एल का बेटा है तो एल को ऊपर लिखेंगे और यहाँ पर ये बेटा है तो प्लस कर लेंगे, मेल के लिए प्लस और फीमेल के लिए माइनस। तब देखिए ये तीनों ही संतान होगी एल की, अब कह रहा है कि जे का यल से क्या संबंध है, तो जे का यल से बेटी होगी क्योंकि यहाँ माइनस है, फीमेल है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विकल्पों में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो पांचवें अक्षर समूह से ठीक उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार चौथा अक्षर समूह तीसरे अक्षर समूह से संबंधित है और दूसरा अक्षर समूह पहले अक्षर समूह से संबंधित है। यहाँ पर ध्यान देंगे, फर्स्ट और सेकंड का ऑप्शन आपस में पहले देखेंगे संबंध। तो देखिए प्रथम तीन लेटर को विपरीत क्रम में लिख दिया है, ए डब्ल्यू ई को लिखा ई डब्ल्यू ए और बीच वाला लेटर ज्यों का त्यों है यहाँ पर देखिए, और अंतिम तीन लेटर को विपरीत क्रम में लिख दिया है। देखिए ओ एम ई को ई एम ओ लिख दिया है। सेम इसी प्रकार यहाँ भी प्रथम तीन को विपरीत, अंतिम तीन को विपरीत, बीच वाला ज्यों का त्यों है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रथम तीन, अंतिम तीन और बीच में ज्यों का त्यों। इसी प्रकार प्रथम तीन को सी ओ एन को एन ओ सी लिखेंगे, एन ओ सी, और बीच वाला एफ ज्यों का त्यों रहेगा, एफ यहीं पर रहेगा, और लास्ट तीन अक्षर को विपरीत क्रम में यू एस ई को ई एस यू लिख देंगे, ई एस यू। तो ये इसका कोड हो जाएगा। देखिए इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है, N O C F E S U. Next question है, दी गई आकृति के उस सही दर्पण प्रतिबिंब का चयन कीजिए जो दर्पण पी क्यू को उस आकृति के दाईं ओर रखने पर बनेगा। देखिए दाईं ओर दर्पण रखा है तो यहाँ पर देखिए राइट और लेफ्ट ये चेंज हो जाता है, मतलब राइट वाला भाग लेफ्ट तरफ आएगा, लेफ्ट तरफ वाला राइट तरफ, तो ये ज्यों का त्यों यही प्रतिबिंब बनेगा सेम। तो इसको देखेंगे किस विकल्प में दिया हुआ है, तो ये विकल्प थर्ड में देखिए, इसका विकल्प थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निश्चित कूट भाषा में यदि डेस्क को B C Q I one लिखा जाता है और चेयर को A F Y G P two लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में टेबल को कैसे लिखा जाएगा। यहाँ पहले तीनों शब्द लिख लेंगे। पहले शब्द में देखिए यहाँ प्रथम लेटर देखेंगे तो डी से यहाँ पर बी हुआ तो मतलब माइनस दो किया है, यहाँ पर देख रहे हैं। फिर ई है यहाँ पर देखिए ई से सी हो गया तो माइनस दो यहाँ भी किया है। प्रत्येक लेटर में देखिए माइनस दो किया है और इसके बाद बगल में वन लिख दिया है। यहाँ चार लेटर है तो यहाँ वन लिखा है, इसमें पाँच लेटर है तो यहाँ टू लिख दिया है। लेकिन यहाँ पर देखिएगा माइनस दो यहाँ भी किया है प्रत्येक लेटर में, सी में माइनस दो किया तो ए प्राप्त हो गया, यहाँ पर एच में माइनस दो करेंगे तो एफ प्राप्त हुआ। इसी प्रकार यहाँ भी माइनस दो, यहाँ भी माइनस दो, यहाँ भी माइनस दो और बगल में यहाँ पर दो कर दिया, पाँच लेटर इसलिए यहाँ भी पाँच लेटर है तो बगल में तो दो आएगा ही। लेकिन यहाँ पर देखिए सबसे पहले माइनस करेंगे दो दो, तो यहाँ पर देखिए टी में दो घटाएंगे मतलब बीस में दो घटाएंगे तो अठारह, एक में यहाँ पर दो माइनस करेंगे तो यहाँ वाई आएगा, इसको सत्ताईस पढ़ा जाता है तो ये पच्चीस हुआ। बी में दो माइनस करेंगे तो यहाँ जेड प्राप्त होगा। फिर इसके बाद यल में माइनस दो करेंगे तो यहाँ पर जे आएगा, बारह में दो घटाने पर दस और पाँच में दो घटाएंगे तो यहाँ तीन आएगा अर्थात सी, और यहाँ पर टू लगाएंगे तो यही इसका आंसर हो जाएगा। इसका विकल्प फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षरों का चयन कीजिए। यहाँ पर ध्यान देंगे फर्स्ट और सेकंड का आपस में जो संबंध है वही थर्ड का फोर्थ से होगा। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर फर्स्ट लेटर देखेंगे तो यम, यम से एल हो गया अर्थात माइनस वन किया है। फिर यहाँ पर आई से एच हो गया तो माइनस वन किया है। फिर सी से यहाँ बी हुआ तो माइनस वन किया है और लास्ट उन्नीस से अठारह हो गया मतलब माइनस वन। तो यहाँ भी प्रत्येक लेटर में माइनस वन करके कोड लिख लेंगे। तो दस में एक घटाएंगे तो यहाँ नौ होगा अर्थात आई हो गया। अठारह में एक घटाएंगे तो सत्रह होगा, बाईस में एक घटाएंगे तो इक्कीस होगा और सोलह में एक घटाएंगे तो पंद्रह अर्थात ओ होगा। तो Q I Q U O इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे एक श्रृंखला दी गई है जिसमें एक पद लुप्त है। दिए गए विकल्पों में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो श्रृंखला को पूरा करेगा। यहाँ ध्यान देंगे, जैसे फर्स्ट में देखेंगे तो 18 से 20 हो गया मतलब प्लस टू किया है, दोनों में दो का अंतर है। 22 से यहाँ पर टी हो गया मतलब 20 हुआ तो माइनस दो किया है। फिर 22 से देखिए यहाँ 24 हुआ तो प्लस टू किया है। फिर 26 से 24 हुआ माइनस दो किया है। तो आगे अब प्लस टू करेगा तो देखिए यहाँ पर जेड से बी हो गया तो प्लस टू होगा अर्थात यही करेक्ट है। बाकी यहाँ देखिए 18 से यहाँ पर 13 हुआ तो यहाँ माइनस पाँच किया है तो ये गलत है। 26 से 15 हो गया तो यहाँ भी देखिए बहुत कम माइनस हुआ है। 26 से 18 हुआ तो यहाँ भी माइनस हुआ है, आपको प्लस करना है तो ऑप्शन सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, छह मित्र P Q R S T और यू एक वृत्ताकार मेज में चार चारों ओर केंद्र के बाहर की तरफ मुँह करके बैठे हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले छह मित्रों की यह सिटिंग पोजीशन यहाँ पर बना लेंगे और चारों केंद्र के बाहर की तरफ मुँह करके बैठे हैं, सॉरी छह लोग। तो यहाँ पर देखिए ये चार की कंडीशन तो ऐसे बनेगी। अब पांचवा यहाँ पर बैठा लेते हैं, छठवां यहाँ पर बैठा लेते हैं, ये हो गए छह मित्र। अब कह रहा है यहाँ पर कि यू आर और एस के ठीक बीच में बैठा है, तो यू को यदि आर और एस के ठीक बीच में बैठाते हैं तो आर और एस का भी कंफर्म नहीं है, तो या तो यहाँ पर एस या आर बैठेगा, यहाँ पर एस या आर बैठेगा। अभी इस तरह बना लेते हैं। आगे देखिए एस टी के ठीक बाईं ओर बैठा है, एस टी के ठीक बाईं ओर बैठा है तो अभी इस लाइन को छोड़ देते हैं। आगे देखिए पी क्यू के ठीक दाईं ओर बैठा है, पी क्यू के ठीक दाईं ओर बैठा है तो यहाँ पर अब यहाँ पर सेट कर सकते हैं। देखिए यहाँ से देखिए एस टी के ठीक बाईं ओर बैठा है तो टी के बाईं ओर तो देखिए ये होता है दायां, सॉरी ये बायां होता है और ये दायां होता है क्योंकि बाहर की ओर केंद्र करके मुंह बैठे हुए हैं। तो यहाँ एस टी के ठीक बाईं ओर बैठा है तो टी यहाँ बैठाएंगे तो यहाँ से एस कन्फर्म हो गया, इसको कैंसिल आउट कर देते हैं तो यहाँ से आर कन्फर्म हो जाएगा, एस कैंसिल आउट कर देंगे। आगे देखिए पी क्यू के ठीक दाईं ओर बैठा है तो अब दो जगह बची है तो पी क्यू के ठीक दाईं ओर बैठा है तो क्यू यहाँ बैठाएंगे और इसका दायां इधर होगा, सॉरी यहाँ पर क्यू को बैठाएंगे और इसका दायां होगा इस साइड, तो पी को यहाँ बैठाएंगे। इस तरह से सिटिंग पोजीशन होगी। अब कह रहा है कि टी के विपरीत कौन बैठा है, तो टी के विपरीत में देखिए बैठा है आर, क्योंकि ये आपस में आमने सामने है, तो इसका ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए शब्दों को अंग्रेजी शब्दकोश के क्रम के अनुसार व्यवस्थित करने के बाद कौन सा शब्द तीसरे स्थान पर आएगा। सबसे पहले यहाँ पर देखिए पांच शब्द दिए गए हैं, तो सभी शब्द में यहाँ पर तीन लेटर पहले स्टार्टिंग के सेम है, R E C, R E C, R E C, R E C, R E C. तो यहाँ पर आप चौथा लेटर देखेंगे तो यहाँ देखिए ए है, फिर ए के बाद ही सब आते हैं। यहाँ पर भी देखिए ए है, लेकिन इस, इसमें ए के बाद यल है, यहाँ पर एन है, तो यल एम एन, यल पहले आता है, अर्थात पहले नंबर पर आएगा ये वाला recall, R E C A double L. फिर इसके बाद आएगा सेकंड नंबर पर, यहाँ पर देखिए सेकंड अब चेक करेंगे कौन सा होगा, तो देखिए सी के बाद यहाँ पर देखिए ई है, यहाँ पर ई है और यहाँ पर देखिए फिर यस है, तो पहले तो रिसेंट ही आएगा सेकंड नंबर पर, मतलब ये वाला आएगा यहाँ पर, क्योंकि सी के बाद ए था फिर इसके बाद एन है, तो यहाँ पर R E C A N T second हो जाएगा। तो आपको थर्ड नंबर का पता करना है, तो अब तीसरे नंबर पर आएगा देखिए आर ई सी ई, यहाँ पर R E C E, R E C E सब में समान है, तो यहाँ पर आई पांचवा लेटर देखेंगे, यहाँ पर एन है, तो आई पहले आता है, अर्थात थर्ड नंबर पे आएगा रिसीव, तो यहाँ पर लिखेंगे R E C, R E C E I V E, तो ये होगा तीसरे नंबर पर। यही अब आपको फाइंड करना था, तो तीसरे स्थान पर कौन सा आएगा, ये पहला हुआ, ये दूसरा हुआ, ये तीसरा, तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निश्चित कूट भाषा में ईटिंग को E L G R Y C लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में कॉफ़ी को कैसे लिखा जाएगा। यहाँ पर दोनों शब्द पहले लिख लेंगे। अब देखिए यहाँ पर फर्स्ट लेटर में माइनस दो करके फिर इसको लिखा यहाँ से देखिए विपरीत दाईं ओर से, तो ई में दो घटाएंगे सी आएगा, ए माइनस दो करेंगे तो देखिए वाई आ गया, यहाँ पर टी में माइनस दो करेंगे तो यहाँ आर आ गया, आई में माइनस दो करेंगे तो यहाँ जी आ गया, एन में माइनस दो करेंगे तो एल आ गया और जी में माइनस दो करेंगे तो ई आ गया। तो इसी प्रकार आपको यहाँ भी प्रत्येक लेटर में माइनस दो करना है, लेकिन विपरीत क्रम में लिखना है मतलब दाएं तरफ से। तो देखिए यहाँ पर सी में दो माइनस करेंगे तो यहाँ पर आएगा ए, पहले इधर साइड, तो ये किनारे ए आएगा। और देखिए एक ही लेटर में ए यहाँ पर लिखा हुआ है तो इसी से पता चल गया। तो आपको डबल सी डबल डी और एम ए इस तरह लिख लेना है, ऑप्शन फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठ लड़के B one, B two, B three, B four, B five, B six, B seven और बी एट एक पंक्ति में उत्तर की ओर मुंह करके बैठे हैं, परंतु जरूरी नहीं कि वे इसी क्रम में बैठे हों। तो यहाँ पर देखिए पहले नॉर्थ की तरफ फेसिंग डायरेक्शन दिया है सभी का, और आठ मित्र तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और ये सबका राइट हो जाएगा इस साइड और ये सभी का लेफ्ट होगा। अब इसके बाद देखिएगा बी सिक्स बी वन के दाईं ओर से पाँचवें स्थान पर बैठा है, तो देखिए बी वन के दाईं ओर पांचवा, तो एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पर बी सिक्स बैठा है। या अभी एक साइड में ही रखेंगे डेटा क्योंकि सेव नहीं कहाँ पर बैठाना है।
बी फोर बी फाइव के दाईं ओर पांचवें स्थान पर बैठा है। बी फाइव के दाईं ओर पांचवें स्थान पर पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, यहाँ पर पांचवें स्थान पर बी फोर बैठा हुआ है बी फाइव के दाईं ओर। तो इसको भी अभी साइड में ही डेटा लिखेंगे। अब आगे देखिएगा, कह रहा है कि बी फाइव बी वन के ठीक दाईं ओर बैठा है। तो देखिए बी फाइव बी वन के ठीक दाईं ओर बैठा है, तो बी फाइव को यहाँ पर बैठा देते हैं बी वन के दाईं ओर, और ये बी फोर आ जाएगा फिर यहाँ पर इसकी जगह पर बी सिक्स के बगल में, क्योंकि पांचवा है तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, इस तरह से। आगे देखिएगा इसी में कह रहा है कि बी एट बी फोर के बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है। अब बी फोर के बाईं ओर तीसरा, तो देखिए पहला, दूसरा, तीसरा, यहाँ पर हो जाएगा बी एट, यहाँ पर बैठाएंगे बी एट। आगे देखिएगा बी टू बी सेवन के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है, बी टू बी सेवन के दाईं ओर तीसरे स्थान स्थान पर है। तो अभी यहाँ पर यदि बी टू बैठा देते हैं, सॉरी बी सेवन यहाँ बैठाते हैं तो पहला, दूसरा, तीसरा, यहाँ पर बी टू बैठेगा। आप कह रहा है कि बी सेवन बी वन का निकटतम पड़ोसी है, तो देखिए बी सेवन बी वन का पड़ोसी है। अब बचा एक और, तो बी थ्री यहाँ पर बैठा देते हैं। तो ये देखिए एट पर्सन यहाँ पर ये पूरे सेट हो गए। तो यहाँ से आप सेट कर लीजिए बी सेवन क्रम से लिख लेंगे, फिर बी वन, फिर यहाँ पर बी फाइव, इसी डेटा को पूरा लिख लेंगे, फिर बी टू, बी एट, यहाँ पर देखिए बी थ्री है, फिर इसके बाद यहाँ पर बी सिक्स और बी फोर। अब देखिए कह रहा है क्वेश्चन कि बी टू के ठीक दाईं ओर कौन बैठा है, तो बी टू के ठीक दाईं ओर बैठा है बी एट, इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति के पैटर्न को पूरा करेगी, घूर्णन की अनुमति नहीं है। यहाँ पर देखिएगा यदि आकृति को पूरा करना है तो यहाँ पर ये बना देंगे और एक यहाँ पर बनाएंगे और ये यहाँ पर एक तीर जाएगा और इसको कट करेगा। तो ये आकृति आपको सर्च करना है किसमें बना हुआ है। तो देखिए ये ऑप्शन नंबर आप सेकंड में देखेंगे, ये आकृति सेकंड में दिखेगी, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में विकल्पों में दी गई उस आकृति का चयन कीजिए जिसे प्रश्न चिन्ह के स्थान पर रखा जा सकता है। यहाँ पर देखिए ये आकृति जो है तो फर्स्ट सेकंड में जाएंगे तो ये क्लॉकवाइज 90 डिग्री घूम गई है और फिर इसके बाद ब्लैंक खाली कर दिया है। फिर थर्ड में जब जाएंगे तो पुनः ये क्लॉकवाइज 90 डिग्री घुमाएंगे तो ये और इसको फिल कर दिया है, ब्लैक कर दिया है। फिर आगे जाएंगे तो क्लॉकवाइज ही घूमी डायरेक्ट 90 डिग्री। अब इसमें जाएंगे तो ये क्लॉकवाइज 90 डिग्री जब घुमाएंगे तो ये आकृति बन जाएगी कुछ इस टाइप से और यहाँ पर इसको फिल कर देगा। तो ये आपको देखना है कि कहाँ पर ये है, तो ये ऑप्शन नंबर देखिए फोर्थ में होगा, यहाँ पर फोर्थ नंबर का ही आएगा। जब ये 90 डिग्री आप घुमाएंगे तो ये इसमें आकृति फोर्थ यहाँ पर फिल होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से उस आकृति का चयन कीजिए जिसे प्रश्न चिन्ह के स्थान पर रखा जा सकता है। यहाँ पर देखिए फर्स्ट से यदि सेकंड में जाएंगे तो देखिए एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रहा है और आकृति को खिसका दिया, इसकी जगह पर माइनस कर दिया। देखिए इस प्लस को यहाँ ले आया और इसकी जगह माइनस हो गया है। फिर आगे जाएंगे तो देखिए इन दोनों को आगे खिसका दिया है ये आकृति देखिए, और इसकी जगह पर यच आ गया। फिर इसमें जाते हैं तो देखिए इन तीनों को और आगे खिसका दिया है एंटी क्लॉकवाइज और इसकी जगह आर आ गया। अब जब इसमें जाएंगे तो ये चारों को खिसका देगा आगे और इसकी जगह पर कोई दूसरा लेटर आएगा। तो देखिए क्रम यही रहेगा, मतलब इसमें एच माइनस और प्लस और R, R H minus plus ही रहेगा। देखिए आर एच माइनस प्लस ये एस, तो अतः फर्स्ट आकृति ही इसमें आएगी क्वेश्चन मार्क की जगह पर। बाकी आकृति में देखिए क्रम उल्टा है यहाँ पर, तो अतः आकृति ये फर्स्ट यहाँ पर फिल होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ से देखिए जीके के 20 क्वेश्चंस कवर करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य का लिंगानुपात सबसे कम है? करेक्ट आंसर है option third Rajasthan. Next question, निम्नलिखित में से कौन एक कृषि वैज्ञानिक है जिन्होंने भारत में हरित क्रांति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है? करेक्ट आंसर है option first Monkombu Sambasivan Swaminathan, M S Swaminathan इन्हीं को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंडित रविशंकर किस वाद्य यंत्र के वादक हैं? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट सितार वादक। नेक्स्ट क्वेश्चन, गैस का द्रव में परिवर्तित हुए बिना सीधे ठोस में परिवर्तित होना रिक्त स्थान कहलाता है, इसे निक्षेपण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गरीबी रेखा से नीचे की जनसंख्या के अनुपात को गरीबी अनुपात या रिक्त स्थान कहा जाता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सेकंड व्यक्ति गणना अनुपात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु पर्व निम्नलिखित में से किस समुदाय द्वारा मनाया जाता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट सिख समुदाय। नेक्स्ट क्वेश्चन, रुक्मिणी देवी को रिक्त स्थान के सबसे प्रतिष्ठित कलाकारों में से एक माना जाता है। करेक्ट आंसर है option second Bharatanatyam. Next question है, राष्ट्रीय ध्वज का अनादर भारतीय संविधान में उल्लिखित निम्नलिखित प्रश्न में से किस मौलिक कर्तव्य का उल्लंघन है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट अनुच्छेद इक्यावन A A. Next question, Simon commission रिक्त स्थान में भारत आया। करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर्थ 1928 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में लॉन्च की गई धरती माता की बहाली जागरूकता सृजन पोषण और सुधार के लिए पीएम कार्यक्रम, जिसे प्रणाम योजना का नाम दिया गया था, इसका उद्देश्य रिक्त स्थान है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट वैकल्पिक उर्वरकों को अपनाना और रासायनिक उर्वरकों के संतुलित उपयोग को बढ़ावा देना। नेक्स्ट क्वेश्चन, फीफा अंडर 17 विश्व कप 2023 की मेजबानी किस देश ने की? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर्थ इंडोनेशिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में किस मुख्यमंत्री ने पुराने मराठा कुनबियों को कुनबी प्रमाण पत्र जारी करने के संबंध में घोषणा की है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर्थ एकनाथ शिंदे ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, कथक नृत्य को रिक्त स्थान के संयोजन के रूप में जाना जाता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड संगीत, नृत्य और कथा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक फुटबॉल मैच दो टीमों के बीच खेला जाता है जिनमें से प्रत्येक टीम में अधिकतम रिक्त स्थान होते हैं। करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड ग्यारह खिलाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जारी किया गया रिट नहीं है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर जस सोली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन हड़प्पा शहर किस नदी के वर्तमान में सूखे मार्ग के तट पर बनाया गया था? करेक्ट आंसर है option third Ravi. Next question, भारतीय खिलाड़ी अंजुम चोपड़ा निम्नलिखित में से कौन सा खेल खेलती हैं? करेक्ट आंसर है option fourth cricket. Next question है, मोहल्ला आब्लिक बस्तियों में रहने वाले लोगों सहित किसी विशेष समूह में प्रत्येक पुरुष, महिला और बच्चे के लिए गणना की गई औसत आय को दर्शाने के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सेकंड प्रति व्यक्ति आय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगस्त 2023 में महाराष्ट्र सरकार द्वारा शुरू किए गए पहले उद्योग रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? करेक्ट आंसर है option second Ratan Tata. Next question, Radha Sridhar का संबंध निम्नलिखित में से किस शास्त्रीय नृत्य से है? करेक्ट आंसर है option fourth Bharatanatyam. Next question है, यहाँ से मैथ्स के क्वेश्चन देखेंगे। पहले फर्स्ट क्वेश्चन है, यदि दो संख्याओं के बीच का अंतर उन दो संख्याओं के योग का तीस प्रतिशत है तो बड़ी संख्या और छोटी संख्या के बीच अनुपात क्या होगा? यहाँ पर दो संख्याएं एक्स और वाई मान लेते हैं, तो दो संख्याओं के बीच का अंतर उन्हीं संख्याओं के योग का तीस प्रतिशत है, मतलब एक्स प्लस वाई का तीस परसेंट। तो यहाँ पर तीस बटे सौ लिखेंगे तो जीरो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा। अब आपको एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई का रेशियो बना लेना है, तो देखिए एक्स प्लस वाई बटे एक्स माइनस वाई बराबर हो जाएगा, दस ऊपर आ जाएगा यहाँ पर और ये तीन नीचे आ जाएगा तो दस बटे तीन बन जाएगा। अब इस फॉर्मेट को देखिए लिख सकते हैं, देखिए एक्स प्लस वाई बटे एक्स माइनस वाई को लिखेंगे एक्स अपान वाई डायरेक्ट और बराबर इसको आप लिख सकते हैं इस वाले पार्ट को दस प्लस तीन और बटे दस माइनस तीन, तो मतलब ये यहाँ पर इस चेंज करेंगे इस फॉर्म में और इसको इस फॉर्म में, तो देखिए डायरेक्ट वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर दस तीन तेरह हो जाएगा जोड़ने पर और नीचे दस में तीन घटाएंगे तो सात, तो दोनों संख्याओं बड़ी और छोटी संख्याओं का अनुपात आएगा तेरह अनुपात सात। ये इस तरह सॉल्व करेंगे, ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निश्चित धनराशि पर छह प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर दो वर्षों के लिए साधारण ब्याज नौ सौ साठ रुपये है। समान अवधि और समान ब्याज दर पर समान धनराशि पर चक्रवृद्धि ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित कितना होगा? देखिए साधारण ब्याज नौ सौ साठ रुपये है दो वर्ष का, आपको चक्रवृद्धि ब्याज फाइंड करना। तो इसका एक सरल तरीका है, पहले एस आई आप लिख लेंगे दो वर्ष का, फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का, और इसी के द्वारा सी आई फाइंड कर लेंगे। तो देखिए एक वर्ष का निकालेंगे पहले, तो दो वर्ष का जब 960 है तो दो से भाग करेंगे तो यहाँ अड़तालीस दूनी छियानवे, चार सौ अस्सी, एक वर्ष का एस आई चार सौ अस्सी होगा, दूसरे वर्ष का भी चार सौ अस्सी, तब यहाँ पर टोटल नौ सौ साठ दो वर्ष का एस आई हो गया। लेकिन पहले वर्ष का सी आई और एस आई समान होता है तो यहाँ भी 480 लिख लेते हैं। और दूसरे वर्ष में देखिए ये बढ़ जाएगा चक्रवृद्धि ब्याज, तो ये 480 तो रहेगा ही, लेकिन 480 का आपको निकालना है 6%, तो 6% वृद्धि हो जाएगी। तो 480 के जब 6% निकालेंगे तो यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी 28.8, यहाँ पर लिखेंगे 28.8। अब ये तीनों वैल्यू को आपको जोड़ लेना है। देखिए चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी, नौ सौ साठ और अट्ठाईस पॉइंट आठ और जोड़ लेंगे, जो तीनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी नौ सौ अट्ठासी पॉइंट आठ। ये हो जाएगा दो वर्ष का सी आई। डायरेक्ट आपको इस तरह फाइंड करना है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु पर 50% की छूट देने के बाद भी 50% का लाभ होता है तो वस्तु पर कोई छूट न दे तो लाभ प्रतिशत कितना होगा। यहाँ पर एक फार्मूला पहले लिख लेते हैं, C P equal to, sorry यहाँ पर C P equal to formula होता है क्रय मूल्य का, एम पी अर्थात अंकित मूल्य मार्केट प्राइस, तो फिर यहाँ ब्रैकेट में लिखेंगे hundred minus discount percent upon hundred plus profit percent. अब यहाँ पर दोनों का रेशियो फाइंड कर लेते हैं सी पी और एम पी का। तो यहाँ पर देखिए दोनों का अनुपात आ जाएगा, 100 में डिस्काउंट यहाँ पर देखिए 50% की छूट दे रहा तो 85 होगा, और नीचे हो जाएगा यहाँ पर 100 में 50 जोड़ेंगे तो 150। तो सी पी और एस पी का देखिए यहाँ पर रेशियो बन गया 50 और 150, इसको लिख लेते हैं सी पी और एम पी। सी पी यहाँ पर 50 है और एम पी है 150। तो देखिए यहाँ पर लाभ हो रहा देखिए 100 का, 100 का लाभ हो रहा है सी पी पर होगा, तो यहाँ पर यदि कोई छूट ना दे तो प्रतिशत में निकालना है तो देखिए 100 बटे पचास और इंटू करेंगे 100। तो यहाँ से देखिए पचास एकम पचास, पचास दूनी सौ, तो सौ दूनी दो सौ, दो सौ परसेंट का लाभ होगा। इस तरह से इसका विकल्प सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक समचतुर्भुज के विकर्ण 48 सेंटीमीटर और 64 सेंटीमीटर है तो समचतुर्भुज का परिमाप कितना होगा। परिमाप होता है समचतुर्भुज का चार गुणे भुजा। पहले एक डायग्राम बना लेते हैं समचतुर्भुज का, और यहाँ पर देखिएगा इसके विकर्ण दोनों अलग-अलग होते हैं और ये समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं 90 डिग्री पर। तो देखिए दोनों विकर्ण दिए हुए हैं, तो जब 48 को आधा हाफ करेंगे तो यहाँ पर 24 24 लिखेंगे और 64 को हाफ करेंगे तो 32 32, तो यहाँ पर 32 और ये भी 32। तो यहाँ पर देखिए अब एक यहाँ पर 90 डिग्री जब बनेगा तो पाइथागोरस थ्योरम से ये कर्ण आपको फाइंड कर लेना, यही भुजा हो जाएगी और फिर वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे। तो देखिए एक 24 है एक भुजा, एक भुजा 32 है, तो तीसरी देखिए यहाँ पर एक ट्रिपलेट होती है समकोण त्रिभुज की 3 4 5। तो 3 से देखिए यहाँ पर 24 बनाना तो 8 का गुणा करेंगे, तीन अट्ठे चौबीस, यहाँ पर चौबीस हो जाएगा और चार अठे बत्तीस, आठ का यहाँ भी करेंगे तो दूसरी भुजा बत्तीस, तो तीसरी भुजा हो जाएगी पाँच अठे चालीस, मतलब कर्ण हो जाएगा यहाँ पर चालीस। इस तरह से टेपलेट से आप फाइंड कर लेंगे। और जब ये तीसरी भुजा चालीस हो गई, मतलब ये भुजा की वैल्यू आ गई समचतुर्भुज के, तो आप परिमाप निकालना तो देखिए चार गुणे भुजा कर देंगे तो चार इंटू चालीस करेंगे तो परिमाप आ जाएगा चार चौक सोलह, एक जीरो लगाएंगे एक सौ साठ centimetre. Option number third correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक किलोग्राम गेहूं के मूल्य में पचास प्रतिशत की वृद्धि हुई है। देखिए मूल मान यहाँ पर सौ था, मान लेते हैं सौ परसेंट, और जब पचास परसेंट की वृद्धि हो जाएगी तो नया मूल्य हो जाएगा एक सौ पचास परसेंट। अब यहाँ पर देखिए और वृद्धि पच्चीस रुपये हुई है। यहाँ पर देखिए प्रतिशत में देखें तो पचास परसेंट की वृद्धि हो रही है और ये पचास परसेंट की वैल्यू दिया है पच्चीस रुपये। आप कह रहा है कि प्रति किलोग्राम गेहूं का नया मूल्य क्या है, तो आपको एक सौ पचास परसेंट की वैल्यू फाइंड करना है। तो एक सौ पचास परसेंट की जब निकालना है तो देखिए पचास से एक सौ पचास बनाना है तो तीन का गुणा करेंगे तो यहाँ भी तीन का गुणा कर देंगे इस साइड भी, तो पच्चीस तिहाई पचहत्तर रुपये हो जाएगा नया मूल्य। ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि यम अनुपात अनुपात एन अनुपात पी बराबर तीन अनुपात सात अनुपात पाँच है और पी अनुपात क्यू बराबर एक अनुपात दो है तो यम अनुपात क्यू का मान कितना होगा। यहाँ पर देखिए पहले तीनों का अनुपात लिख लेंगे, यम अनुपात एन अनुपात पी, यहाँ पर तीनों का रेशियो यहाँ पर दिया हुआ है तीन अनुपात सात अनुपात पाँच, तीन अनुपात सात अनुपात पाँच, और दूसरा अनुपात दिया है यहाँ पर देखिए पी अनुपात क्यू भी दिया है, पी अनुपात क्यू बराबर यहाँ पर देखिए एक अनुपात दो है तो यहाँ लिख लेते हैं एक अनुपात दो। अब यहाँ पर देखिए दोनों में कॉमन है पी, लेकिन यहाँ पर देखिए यहाँ पाँच है पी की जगह यहाँ पर एक है, तो एक को पाँच बनाना है तो देखिए यहाँ पर भी पाँच का गुणा कर देंगे, लेकिन दोनों के साथ गुणा होगा तो यहाँ पर पाँच एक कम पाँच अनुपात हो जाएगा पाँच दूनी दस, तो ये पी क्यू का नया अनुपात आ गया यहाँ पर देखिए पाँच अनुपात दस। आपको यम अनुपात क्यू ज्ञात करना है तो देखिए यम अनुपात क्यू के लिए फर्स्ट वाले में यम की वैल्यू देखिए यहाँ पर तीन दिया हुआ है तो तीन आ जाएगा, और क्यू की वैल्यू यहाँ पर सेकंड वाले में देखिए यहाँ पर दस हो गया तो तीन अनुपात दस बनेगा नया अनुपात। इसका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि x अनुपात y बराबर ग्यारह अनुपात पाँच है तो x minus y upon x plus y का मान कितना है। यहाँ पर ध्यान देंगे x और y का यहाँ पर वैल्यू पुट कर देना है, x की वैल्यू ग्यारह और y की वैल्यू पाँच, तो यहाँ पर डायरेक्ट यहाँ पर ग्यारह माइनस पाँच करेंगे और यहाँ पर ग्यारह प्लस पाँच करेंगे तो ग्यारह में जब पाँच घटाएंगे तो यहाँ छः वैल्यू होगी और ग्यारह पाँच यहाँ पर सोलह, तो यहाँ पर देखिए कैंसिल आउट भी कर लेते हैं तो ये नया अनुपात दो तिहाई छः और दो अट्ठे सोलह, तो तीन अनुपात आठ इसका अनुपात होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कक्षा में तीस छात्रों की औसत आयु बीस वर्ष है। कह रहा कि यदि प्रत्येक छात्र की आयु में पाँच वर्ष की वृद्धि कर दी जाती है तो औसत आयु में कितनी वृद्धि होगी। देखिए पुराना औसत तो बीस दिया है यहाँ पर, अब यदि पाँच वर्ष की प्रत्येक छात्र की आयु में वृद्धि करेंगे तो नया औसत हो जाएगा पच्चीस। तो यहाँ पर देखिए औसत में वृद्धि देखें तो पाँच की ही वृद्धि होगी, जितने वर्ष की वृद्धि की जाती है औसत में भी उतने ही वृद्धि होगी। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पी क्यू और आर का औसत 40 है, तो यहाँ पर तीनों का पहले योग निकाल लेते हैं, P plus Q plus R. तो औसत 40 है तो तीन इंटू चालीस करेंगे तो योग हो जाएगा तीनों का चालीस तिहाई एक सौ बीस। कह रहा कि यदि P और Q का औसत 35 है तो यहाँ पर योग निकालेंगे P और Q का, तो यहाँ पर दो इंटू पैंतीस कर लेंगे, पैंतीस दूनी हो जाएगा सत्तर। फिर आगे देखिए तथा Q और R का औसत 45 है, तो Q और R का योग निकाल लेंगे यहाँ पर, तो दो इंटू पैंतालीस करेंगे तो पैंतालीस दूनी नब्बे। अब इसमें देखिएगा कह रहा कि तो Q का मान कितना है, यहाँ पर दोनों को पहले यहाँ पर प्लस कर लेंगे, यहाँ भी प्लस करेंगे तो देखिए इन दोनों को प्लस करने पर वैल्यू आ जाएगी P प्लस, यहाँ पर Q और Q जोड़ेंगे तो टू क्यू हो जाएगा और प्लस यहाँ पर ये R है ही है तो बराबर हो जाएगा नौ सात सोलह अर्थात एक सौ साठ। अब ये नया समीकरण बन गया, देखिए इसको दूसरा मानेंगे, ये हो गया पहला, तो पहले दूसरे में पहले को जब माइनस करेंगे तो P से P कैंसिल आउट हो जाएगा, R से R cancel out, two Q में एक क्यू घटाएंगे तो Q बचेगा और यहाँ पर 160 में जब 120 घटाएंगे तो 40, तो यही Q की वैल्यू, Q का मान फाइंड करना है तो 40 हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक घड़ी छः हज़ार रुपये में खरीदी जाती है और पचपन सौ रुपये में बेची जाती है तो हानि प्रतिशत कितना होगा। यहाँ पर देखिए सीपी दिया है छः हज़ार रुपये और एसपी दिया है पचपन सौ रुपये, तो देखिए हानि हो रही है पाँच सौ रुपये की और ये सीपी पर होगी तो प्रतिशत में फाइंड करना है, तो देखिए पाँच सौ ऊपर लिखेंगे और सीपी की वैल्यू नीचे लिखेंगे, इंटू करेंगे हंड्रेड। तो यहाँ देखिए तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल आउट, फिर दो से दो तिहाई छः, यहाँ पर पच्चीस दूनी पचास, तो यहाँ पर वैल्यू बचेगी पच्चीस बटे तीन और जब भाग करेंगे तो तीन अठे चौबीस, आठ पॉइंट यहाँ पर तीन तीन आएगा, ये इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो सौ अंठावन, तीन सौ एक और तीन सौ सतासी का महत्तम समापवर्तक ज्ञात करें। यहाँ पर संख्याएं लिख लेते हैं दो सौ अंठावन, तीन सौ एक और तीन सौ सतासी। अब आपको एच सी एफ फाइंड करना है तीनों का, तो अंतर बीच से फाइंड करेंगे और जिन दो संख्याओं के बीच न्यूनतम अंतर है तो यहाँ पर देखिए इन दोनों के बीच न्यूनतम अंतर है, घटाएंगे तो देखिए तो ग्यारह में आठ घटाएंगे तीन, नौ में पाँच घटाएंगे चार, तिरालीस का डिफरेंस आया। अब देखिए तिरालीस अभाज्य संख्या है तो इसका भाग तीनों संख्याओं में जाएगा, अतः एच सी एफ तिरालीस ही हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है, ऑप्शन में भी दिया गया है तिरालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमर सचिन से दस प्रतिशत अधिक कार्यकुशल है, यदि सचिन अकेले किसी काम को चवालीस दिनों में पूरा कर सकता है तो अमर अकेले उसी काम को कितने दिनों में पूरा करेगा। सबसे पहले तो अमर और सचिन यहाँ पर दोनों की इफिशियंसी अर्थात कार्य क्षमता का अनुपात बना लेंगे। कह रहा कि अमर सचिन से दस प्रतिशत अधिक कार्यकुशल है, यदि सचिन का सौ मान लेते हैं तो यहाँ पर एक सौ दस हो जाएगा क्योंकि दस परसेंट ज़्यादा है। आप देखिए इफिशियंसी यहाँ पर फाइंड करेंगे तो जीरो जीरो पहले कैंसिल आउट, तो ग्यारह अनुपात दस का अनुपात बनेगा अमर और सचिन की कार्य क्षमता में। अब देखिए कह रहा कि यदि सचिन अकेले किसी काम को चवालीस दिनों में पूरा कर सकता है तो देखिए सचिन की इफिशियंसी दिया है दस और अकेले यदि चवालीस दिनों में करेगा तो चवालीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल वर्क आ जाएगा, क्योंकि टोटल वर्क बराबर होता है इफिशियंसी इंटू टाइम यानी स्पीड इंटू टाइम, तो चार सौ चालीस यहाँ पर टोटल वर्क हो गया।
आप कह रहा कि अमर अकेले उसी काम को कितने दिनों में करेगा, तो जब अमर का फाइंड करना है तो टोटल काम 440 है और इसकी इफिशियंसी ग्यारह है तो ग्यारह से भाग कर देंगे तो ग्यारह चौक चौवालीस एक जीरो लगाएंगे तो अमर अकेले उसी काम को 40 दिनों में पूरा करेगा। ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु का अंकित मूल्य पैंतालीस रुपये है और विक्रय मूल्य उनतालीस रुपये है तो उस वस्तु पर छूट कितनी है। तो यहाँ पर ध्यान देंगे पैंतालीस सौ अंकित मूल्य है और विक्रय मूल्य दिया है उनतालीस रुपये, तो इसका अंतर निकालेंगे वही छूट होगा। उनतालीस छः पैंतालीस होता है, अर्थात छः सौ रुपये की छूट होगी। ऑप्शन थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक निश्चित धनराशि पर तीन वर्षों के लिए प्राप्त साधारण ब्याज सत्रह सौ बयासी रुपये है, उसी धनराशि पर समान ब्याज दर पर दस वर्षों के लिए प्राप्त साधारण ब्याज कितना होगा। देखिए यहाँ पर तीन वर्षों का साधारण ब्याज एस आई दिया है दस सत्रह सौ बयासी रुपये, तो पहले यहाँ पर एक वर्ष का निकाल लेते हैं, तो एक वर्ष का जब एस आई निकालेंगे तो तीन से डिवाइड करेंगे अर्थात सत्रह सौ बयासी बटे तीन। आप कह रहा कि दस वर्ष का साधारण ब्याज कितना होगा, तो दस वर्ष का जब निकालना है एस आई तो दस से मल्टीप्लाई कर देंगे, सत्रह सौ बयासी बटे तीन इंटू हो जाएगा दस। अब देखिए तीन से कैंसिल आउट हो जाएगा, तीन पच्चीस पंद्रह, फिर दो अट्ठाईस हुआ तो तीन नंबर सत्ताईस, फिर एक बारह हुआ, तीन चौक बारह, तो यहाँ पर उनसठ गुणे दस, उनसठ सॉरी पाँच सौ चौरानवे गुणे दस करेंगे तो यहाँ पर उनसठ सौ चालीस रुपये आ जाएगा एस आई, उनसठ सौ चालीस रुपये। इसका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 0.41 बार को भिन्न में परिवर्तित कीजिए। यहाँ पर देखिए इस 0.4 फिर इसके बाद वन में यहाँ पर बार का सिंबल लगा है, तो सबसे पहले पूरी संख्या यहाँ पर इकतालीस है तो इकतालीस में माइनस कर देते हैं जो संख्या छूटी हुई है जिसमें बार का सिंबल नहीं लगा, तो चार माइनस करेंगे, फिर बटे एक संख्या में बार है तो इसके बदले नौ लिखते हैं और एक संख्या छूटी तो इसके बदले जीरो लगाएंगे, अर्थात बटे में नब्बे आएगा। अब इकतालीस माइनस चार करेंगे तो यहाँ सैंतीस होगा ऊपर और नीचे नब्बे, तो सैंतीस बटे नब्बे इसका आंसर होगा। ऑप्शन सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अट्ठाईस हज़ार रुपये में एक रेफ्रिजरेटर बेचने पर अनुराग को तीस प्रतिशत की हानि होती है, तो अब तीस प्रतिशत की हानि हुई मतलब वो बेचा सत्तर परसेंट में, सौ में तीस माइनस करेंगे और ये सत्तर परसेंट की वैल्यू दिया है अट्ठाईस हज़ार रुपये। फिर लास्ट में देखिए कह रहा है कि यदि वह पच्चीस प्रतिशत का लाभ अर्जित करना चाहता है तो उसे रेफ्रिजरेटर का किस मूल्य पर बेचना चाहिए था। अब देखिए यहाँ पर लाभ पच्चीस परसेंट का कमाना है तो एक सौ पच्चीस हो जाएगी वैल्यू, सौ में पच्चीस जोड़ेंगे एक सौ पच्चीस परसेंट की फाइन करना है, सत्तर परसेंट की यहाँ पर दिया है, एक सौ पच्चीस परसेंट की फाइन करना है, तो जीरो जीरो कैंसिल आउट, सात एक कम सात, यहाँ सात चौक अट्ठाईस और डबल जीरो, एक परसेंट की वैल्यू हो जाएगी चार सौ। आपको एक सौ पच्चीस परसेंट की निकालना है तो एक सौ पच्चीस इंटू हो जाएगा चार सौ, तो यहाँ पर देखिए गुणा करेंगे एक सौ पच्चीस चौको होता है पाँच सौ और यहाँ पर डबल जीरो और लगाएंगे तो अर्थात पचास हज़ार रुपये हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक कार 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 150 किलोमीटर की यात्रा करती है तो उसे यात्रा पूरी करने में कितना समय लगेगा? यहाँ पर टाइम फाइंड करना है। टाइम इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपान स्पीड। तो देखिए डिस्टेंस दिया है 150 किलोमीटर और स्पीड दिया है 50 किलोमीटर प्रति घंटा, तो कैंसिल आउट करेंगे, पचास तिहाई डेढ़ सौ होता है, अर्थात तीन घंटे का टाइम लगेगा। ऑप्शन सेकेंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या नौ से विभाज्य नहीं है? तो देखिए इसका ऑप्शन में जाए तो फर्स्ट ही नहीं है, क्योंकि छः तीन नौ ये तो कट रहा है, लेकिन आठ पाँच तेरह ही हो रहा है, जो कि नौ से डिवाइड नहीं होगा, तो ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्लू और एक्स मिलकर एक काम को 40 दिनों में पूरा कर सकते हैं, एक्स प्लस वाई मिलकर उसी काम को 60 दिनों में पूरा कर सकते हैं, और डब्लू एक्स वाई मिलकर एक साथ मिलकर करते हैं तो वही काम 30 दिनों में पूरा हो जाता है। तो डब्लू और वाई मिलकर उसी काम को पूरा करने में कितने दिनों का समय लेंगे? तो यहाँ पर सबसे पहले लिख लेते हैं डब्लू और एक्स का दिया है देखिए 40, तो यहाँ पर लिखते हैं डब्लू और प्लस एक्स, ये 40 दिनों में किसी काम करते हैं। एक्स प्लस वाई का दिया है 60, यहाँ लिखेंगे एक्स प्लस वाई उसी काम को 60 दिनों में पूरा कर लेते हैं। आपको लास्ट में देखिए यहाँ पर डब्लू और वाई का फाइंड करना है, तो यहीं पर लिख लेते हैं डब्लू प्लस वाई, ये आपको फाइंड करना है कितने दिन लगेंगे। लेकिन तीनों मिलकर के जब काम करते हैं W plus X plus Y, W plus X plus Y, तो ये टाइम लगता है इनको तीस दिन, तो यहाँ लिखेंगे तीस। अब देखिए यहाँ पर चालीस, साठ और तीस का एलसीएम फाइंड करेंगे तो टोटल वर्क आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए एलसीएम आएगा एक सौ बीस, तो यहाँ पर टोटल वर्क हो जाएगा एक सौ बीस। अब देखिए इफिशियंसी निकालेंगे W प्लस एक्स की, तो 40 से भाग करेंगे तो तीन बार जाएगा, यानी W प्लस एक्स की कार्य क्षमता तीन हो गई। एक्स प्लस वाई की कार्य क्षमता निकालना तो 60 से भाग करेंगे दो बार जाएगा, और तीनों की कुल कार्य क्षमता निकालना है तो यहाँ पर देखिए तीस से भाग करेंगे 120 में तो तीस चौक 120 मतलब चार आ जाएगी तीनों के कुल कार्य क्षमता। अब यहाँ पर देखिए आपको W और Y की कार्य क्षमता निकालना होगा, तो देखिए यहाँ पर x प्लस वाई की दिया है दो कार्य क्षमता, तो जब यहाँ पर दो रखेंगे तो W की यहाँ पर रखना होगा दो, क्योंकि दो और दो टोटल हो जाएगा चार, तो W की कार्य क्षमता दो आ गई। इसी प्रकार W और X की कार्य क्षमता तीन दिया है, तो जब W X की तीन रखेंगे यहीं से पता होगा, तो Y की एक रखना होगा क्योंकि तीन एक चार होगी, तो यहाँ पर Y की आ जाएगी एक कार्य क्षमता, तो दो और एक टोटल यहाँ पर कार्य क्षमता तीन हो जाएगी। तो इस तरह आपको टोटल निकाल लेना। अब देखिए W प्लस वाई कितने दिनों में करेंगे, तो काम यहाँ पर देखिए टोटल 120 है और इनकी कार्य क्षमता तीन आ गई, तो भाग करेंगे तीन से तो तीन एक कम तीन, तीन चौक बारह, चालीस दिन में करेंगे। ऑप्शन सेकेंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्याओं का गुणनफल चौदह सौ आठ है और उनका लघुत्तम समापवर्तक तीन सौ बावन है, तो उनका महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। एक फार्मूला होता है L C M into H C F equal to first number into second number. अब यहाँ पर देखिए दो संख्याओं का गुणनफल चौदह सौ आठ एक साथ दे दिया है, यहाँ बराबर लिखेंगे चौदह सौ आठ और यहाँ पर देखिए एलसीएम दिया है तीन सौ बावन, तो यहाँ पर इसकी जगह लिखेंगे तीन सौ बावन। एच सी एफ फाइंड करना तो यक्स मान लेते हैं, या फिर एच सी एफ जो कहते हो यच ही रखेंगे। आप तीन सौ बावन से भाग करेंगे तो देखिए ये जाएगा चार बार, क्योंकि दो चौको आठ, तीन चौक बारह, चार बार में ये चौदह सौ आठ आएगा, अर्थात एच सी एफ हो जाएगा चार। विकल्प का सहारा लेंगे, ऑप्शन सेकंड करेक्ट है। अब यहाँ से देखिए हिंदी के ट्वेंटी क्वेश्चंस देखेंगे। दिए गए वाक्यांश के लिए एक सार्थक शब्द ज्ञात कीजिए। वाक्यांश है जहां आसानी से पहुंचा जा सके, करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड सुगम। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित भाग के लिए एक सार्थक शब्द ज्ञात कीजिए। वाक्य देखिए, तुम्हें तो किसी से लगाव ही नहीं है, तो इसके रेखांकित भाग है देखिए किसी से लगाव न होना अर्थात निर्लिप्त, ऑप्शन थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में उचित पर्यायवाची शब्द का चयन करके रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। यहाँ पर वाक्य देखिए, यह तो काफी रिक्त स्थान आसान प्रश्न है, तो देखिए इस ब्रैकेट में दिया हुआ आसान, इसका पर्यायवाची होगा सरल, ऑप्शन सेकंड करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में से गलत वर्तनी ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए, श्रुति की दुख भरी कहानी सुनकर मेरी आंखों से आंसू बहने लगे, तो यहाँ पर देखिए आंसू के जगह आंसू होगा, बड़ा की मात्रा होगा, यहाँ पर गलत वर्तनी है आंसू। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का तद्भव शब्द ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर वाक्य है उसकी ग्रीवा में काफी दर्द है, रेखांकित शब्द देखिए ग्रीवा, इसका तद्भव होगा गर्दन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो रिक्त स्थान के लिए सही भाववाचक संज्ञा वाला विकल्प हो। यहाँ पर वाक्य है देखिए, दीपक दीपक ने रंजीत के साथ रिक्त स्थान का निर्वाह किया, तो यहाँ पर मित्रता होगा, करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो कोष्टक में दिए गए शब्द के विलोम शब्द का सही विकल्प है। वाक्य देखिए, हमें लोगों से बात करते समय हमेशा कर्कश रिक्त स्थान वाणी का उपयोग करना चाहिए। ब्रैकेट में देखिए कर्कश है, इसका विलोम शब्द होगा मधुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दी गई लोकोक्ति का सही अर्थ वाला विकल्प है। यहाँ पर देखिए लोकोक्ति है चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, तो इसका अर्थ होता है सुख के समय बहुत थोड़े दिनों के लिए आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्य में उस वाक्यांश को पहचानिए जिसमें मात्राओं से संबंधित अशुद्धियां हैं। यदि कोई गलती नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं है का चुनाव कीजिए। यहाँ पर देखिए वाक्य है, गांव अब कस्बों के रूप में और कस्बे अब शहरों के रूप में विकसित हो रहे हैं और इस प्रकार से अर्थव्यवस्था के क्षेत्रों को भी काफ़ी विकास देखने से मिला है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर गलत है त्रुटि, देखिए के क्षेत्रों को भी, यहाँ पर क्षेत्रों में भी होगा काफ़ी विकास देखने को मिला है, यहाँ पर ऐसे होगा से की जगह हो की जगह होगा है, तो यहाँ पर देखिए त्रुटि है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का विलोम शब्द ज्ञात कीजिए। वाक्य देखिए, सौभाग्य से किसी ऐसा, किसी को ऐसा घर मिलता है, सौभाग्य का देखिए विलोम होगा दुर्भाग्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में चार दिए गए चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए मुहावरे के अर्थ को सर्वश्रेष्ठ रूप से व्यक्त करता है। देखिए मुहावरा है अंग अंग टूटना, इसका अर्थ होगा थकावट से बदन में दर्द होना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प में से उस विकल्प का चयन करें जो कोष्टक में दिए गए शब्द की विलोम शब्द का सही विकल्प हो। यहाँ पर देखिएगा, हमें दुर्भावना दुर्भावना को त्याग कर रिक्त स्थान को अपनाना चाहिए। यहाँ पर देखिए दुर्भावना का विलोम होगा सद्भावना। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का तद्भव शब्द ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए वाक्य है त्वम मेरे भाई हो, यहाँ त्वम का तद्भव होगा तुम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो रिक्त स्थान के लिए सही स्त्रीलिंग रूप वाला विकल्प हो। यहाँ पर वाक्य देखिए, कल सभी उस लड़के की रिक्त स्थान कर रहे थे, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा प्रशंसा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में उचित पर्यायवाची शब्द का चयन करके रिक्त स्थान की पूर्ति करें। यहाँ पर रिक्त स्थान में देखिए राजासन पर बैठते ही वह बदल गया। देखिए राजासन का पर्यायवाची होगा सिंहासन। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए गद्यांश में कुछ शब्द छोड़ दिए गए हैं। प्रत्येक अनुच्छेद के सामने चार विकल्प दिए गए हैं। इस गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ें और चार विकल्पों में से सर्वोत्तम उत्तर वाला विकल्प चुनें। ये आपको पूरा गद्यांश पढ़ना होगा, इसके बाद आप प्रश्नों के उत्तर दे पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन में देखिए कह रहा है कि इतना समझने के बावजूद भी दिन प्रतिदिन वनों की रिक्त स्थान कटाई होती है, तो यहाँ पर होगा आधा धुंध। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यह समस्या दिन प्रतिदिन रिक्त स्थान रूप धारण करती जा रही है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा विकराल। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकृति की एक खूबसूरत रचनाएं रिक्त स्थान की विभिन्न प्रजातियों के लिए घर का काम करती हैं, तो यहाँ पर फिल होगा जानवरों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे ग्रह की रिक्त स्थान को बनाए रखने में मदद करते हैं, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा जलवायु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे जानवरों के लिए एक रिक्त स्थान आवास और लकड़ी के एक प्रमुख स्रोत हैं, तो इसका करेक्ट आंसर होगा प्राकृतिक। इस प्रकार से 80 क्वेश्चंस इसमें कंप्लीट हो चुके हैं। आपको ऑल questions paper चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। साथ ही साथ आप लोग Telegram channel ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। वहां पर प्रत्येक वीडियो का link plus special PDF file उपलब्ध करवा दी जाती है।